हम अभी खड़े हैं सूरत के सेशन कोर्ट में। थोड़ी देर पहले ही narayan साईंजी को यहाँ लाया गया। narayan साईंजी के साढ़े तीन सालों से जेल में बंद है और साढ़े तीन साल के बाद उनके भक्तों के प्रति उनकी क्या श्रद्धा, क्या आस्था है, ये जानते हैं। भैया कहाँ से आए हो आप?
हरिद्वार से हैं।
क्या नाम है आपका?
दीपक।
कितने सालों से जुड़े हुए हो?
हम बीस साल से जुड़े हुए हैं।
narayan साईंजी को साढ़े तीन साल हो गए जेल में रहने के बाद, इतने सारे आरोप लगे, मीडिया ने इतना सारा चढ़ाया, सब किया, तो साढ़े तीन साल के बाद भी आपके sai के प्रति आपकी श्रद्धा कैसी है अभी?
बहुत मजबूत श्रद्धा है, आजीवन कभी कम नहीं होने वाली जो है। ये तो भगवान के साकार रूप हैं narayan sai जो है।
आ, कितने सालों से आप जुड़े हुए हो?
बीस साल से है।
बीस साल के अंदर आपके जीवन में क्या अनुभव आया?
जी आनंद, शांति, भरपूर सुख, चैन, जो मनोकामना कहो वो पूरी हो जाती है। जीवन में ऐसा लगता है हमें भी जल्दी ईश्वर प्राप्ति होगी।
आप प्रशासन से क्या उम्मीद, क्या मांग लगाए रखते
यही उम्मीद रखते हैं कि जल्दी से जल्दी sai जी को बरी करा जाए, बापूजी को भी छोड़ दिया जाए। जब गुनाहगारों को न्याय मिल जाता है तो ये तो बेगुनाह, इन पर कोई आरोप नहीं है, तो इन्हें जल्दी से जल्दी रिहा किया जाए।
हैं? आप कहाँ से आओ भैया?
मैं दिल्ली से।
आ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गोपी भाई है।
कितने सालों से जुड़े हो?
मैं हो गया अठारह साल के।
अठारह सालों में आपको क्या फ़ायदा मिला sai जी से?
मेरे को बिल्कुल शांति अनुभव, बहुत अनुभव है जो मैं बयान नहीं कर सकता।
sai जी से जुड़े से पहले आपका जीवन कैसा था और उसके बाद अब कैसा जीवन?
नहीं, पहले मैं शराब, अंडा, मीट वगैरह खाते थे, तो ये चीज़ें छूट गई। बाकी बहुत आध्यात्मिक भी उन्नति हुई है और संसारिक भी उन्नति है, काम काज में भी, भी उन्नति है।
बीजेपी बीजेपी की सरकार से क्या आप उम्मीद लगाए रखते
मुझे देता है कि स्पष्ट न्याय द्वारा भाई जी बरी गया है। कोई इसमें कुछ भी बेगुनाह है, कुछ भी सबूत नहीं है, फिर भी इतने चार साल से बापूजी हैं और साढ़े तीन साल से sai जी।
हैं? आइए और लोगों से बात करते हैं। आप कहाँ से आए हो?
सूरत से वो
क्या नाम है आपका?
धीरू भाई नाम है मेरा, बरासा रोड रहता हूँ।
आ, कि कितने सालों से जुड़े हो narayan sai?
सत्तासी, सत्तासी की साल में जुड़ा हुआ हूँ।
अच्छा, सत्तासी सालों में जो ये सब आरोप लगे, साढ़े तीन साल से इन पे आरोप लग रहे हैं, चार सालों से आसाराम जी बापू पे आरोप लग रहे हैं, तो उसमें क्या सच्चाई है?
सब गलत है, वो आरोप है ना, वो सब गलत है। खाली बापूजी को परेशानी खड़ी कर दी है, इसीलिए हम, हम का वो जो इतने सत्ताईस साल से हमारा अनुभव है पूरा कि भाई कोई, कोई भी मनोकामना में हम सब, सब मनोकामना में सफल हुए हैं।
अभी भी आश्रम जाते हो?
हाँ, अभी भी, अभी आए आश्रम से ही इधर दर्शन करने को आए narayan sai के लिए।
बीजेपी सरकार से क्या उम्मीद लगाए रखते हो?
वो, वो तो अमित, वो इसका सब गलत ही काम, झूठा ही वो आरोप है। सरकार,
सरकार से क्या मांग है आपकी?
सरकार को ऐसे ही मांगते हैं, हमारा बापूजी को जल्दी से छुट्टी दिलवा देंगे।
लगातार भक्तों की यही मांग है कि जल्द से जल्द आसाराम जी बापू को और narayan साईंजी को जल्द से जल्द रिहा किया जाए। इन्होंने भी बोला, और हरिद्वार से भाई उन्होंने भी बोला कि भाई साढ़े तीन साल से लगातार इन पे इतने आरोप लग रहे हैं, लेकिन सारे आरोप निराधार है। तो।